Rocking star Yash की superhit movie masterpiece part two की fan made theory आज हम डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि Masterpiece फर्स्ट पार्ट से हम जानते हैं कि युवा ने ड्रग डीलर्स को मार दिया है और ड्रग डीलर्स को मारते वक्त वीडियो बनाकर खुद सरेंडर भी कर दिया है। लोगों का मानना है कि युवा ने जो कुछ भी किया सही किया। युवा की माँ को भी लगता है कि युवा ने जो कुछ भी किया वो अपने देश के लिए किया। जिन फ्रीडम फाइटर्स की कहानियाँ युवा की माँ उसको बचपन से सुनाती रही, उन्हीं कहानियों का असर युवा पर हुआ और उसने अपने देश के लिए ड्रग डीलर्स को मारकर खुद जेल चला गया। लेकिन जैसा लोग और युवा की माँ युवा के बारे में सोच रहे हैं, वैसा देश का कानून युवा के बारे में नहीं सोच रहा। अब फिल्म में एंट्री होती है एक लॉयर की, जो युवा के खिलाफ केस लड़ रहा है और उसका नाम है जयप्रकाश। लॉयर जयप्रकाश का कहना है कि युवा ने जो कुछ भी वीडियो में शूट करके लोगों को दिखाया है वो सब नाटक है। जयप्रकाश कहता है कि युवा बहुत ही शातिर और चालाक है। जयप्रकाश के मुताबिक युवा भी उन ड्रग डीलर्स के साथ मिला हुआ था, जैसा कि पहले भी साबित हो चुका है। लेकिन युवा ने जब ड्रग डीलिंग के बिजनेस में अपना प्रॉफिट 50% से 80% मांगा तो ड्रग डीलर्स ने इनकार कर दिया और इसलिए ही युवा ने उन ड्रग डीलर्स को मार दिया और सारा बिजनेस अपने कब्जे में ले लिया। लेकिन जब युवा का लॉयर कोर्ट में पूछता है कि फिर उस वीडियो में हमने जो कुछ भी देखा वो क्या था, तब जयप्रकाश लॉयर कहता है कि युवा ने उस वीडियो के ऑडियो की डबिंग की हुई थी और इसका सबूत भी है मेरे पास। फिर जयप्रकाश फिर से वही वीडियो कोर्ट में प्ले करके सबको दिखाता है, जिस वीडियो में युवा ने उन सभी ड्रग डीलर्स को शूट करके मार दिया था। अब उस वीडियो में ऑडियो पहले वीडियो जैसी नहीं होती। उस वीडियो में ऑडियो पहली वीडियो से बिल्कुल ही अलग होती है। उस वीडियो में युवा उन ड्रग डीलर्स को कह रहा होता है कि तुम लोगों ने मुझे पार्टनरशिप से हटाकर बहुत बड़ी गलती की है। युवा वीडियो में कह रहा होता है कि मैंने ड्रग के बिजनेस में 80% मांगा था, लेकिन अब तुम लोगों को मारकर मैं 100% इस बिजनेस का मालिक बन जाऊंगा। युवा कह रहा होता है कि तुम लोगों को मारकर मैं सच्चा देशभक्त कहलाऊंगा और जेल से जल्दी रिहा हो जाऊंगा। उस वीडियो में युवा के ये सब बातें सुनकर सभी हैरान हो जाते हैं, क्योंकि जो वीडियो युवा ने बनाया था और सोशल मीडिया पर अपलोड किया था, उसमें युवा और ड्रग डीलर के बीच में कुछ और ही बात हो रही थी। फिर जयप्रकाश युवा के फ्रेंड ब्रूसली को कोर्ट में बुलाता है। लॉयर जयप्रकाश ब्रूसली से पूछता है कि क्या ये वीडियो तुमने बनाया था? तब ब्रूसली कहता है कि हाँ, ये वीडियो मैंने बनाया था, जब युवा उन ड्रग डीलर्स को शूट कर रहा था। फिर जयप्रकाश ब्रूसली से पूछता है कि क्या युवा ने उस वीडियो के ऑडियो को बदल दिया था? तब ब्रूसली कहता है हाँ, युवा ने वीडियो के ऑडियो को बदल दिया था। ब्रूसली कहता है कि जो वीडियो कोर्ट में दिखाया गया है उस वीडियो का ऑडियो असली है और जो वीडियो युवा ने अपलोड किया था उसका ऑडियो नकली था। ये सुनकर युवा ब्रूसली पर बहुत गुस्सा हो जाता है और कोर्ट में ही ब्रूसली का गला पकड़ लेता है। पुलिस बड़ी मुश्किल से युवा से ब्रूसली को बचाती है। कोर्ट में युवा की मां भी मौजूद होती है, जो ये सब देखकर हैरान और दुखी हो जाती है। अब जयप्रकाश युवा के खिलाफ और सबूत भी पेश करता है। जयप्रकाश कहता है कि युवा ने हमेशा से ही अपनी फैमिली और अपने देश के लोगों को धोखा दिया है। युवा ने अपनी गर्लफ्रेंड निशा की फैमिली को भी अपना नकली वीडियो दिखाकर शादी के लिए राजी कर लिया था। अब जब सारे सबूत और गवाह युवा के खिलाफ हो जाते हैं, तब कोर्ट युवा को जेल से रिहा नहीं करती, बल्कि उस पर और इंक्वायरी करने का ऑर्डर दे देती है। उधर युवा जेल में रहकर सोच रहा होता है कि ब्रूसली ने उसके साथ धोखा क्यों किया, ब्रूसली ने कोर्ट में झूठा बयान क्यों दिया। युवा अब खुद को बेकसूर साबित करने के लिए जेल से भाग जाता है। युवा जेल से भागकर सबसे पहले ब्रूसली से मिलने जाता है। जब युवा ब्रूसली के पास जाता है तो देखता है कि ब्रूसली का किसी ने मर्डर कर दिया है। तभी वहां पुलिस युवा का पीछा करते हुए आ जाती है। पुलिस समझती है कि युवा ने ही ब्रूसली को मारा है, क्योंकि ब्रूसली ने युवा के खिलाफ कोर्ट में गवाही दी थी। अब युवा को फिर से पुलिस पकड़कर ले जाती है और युवा के खिलाफ कोर्ट में केस चलता है। अब जज युवा पर लगाए सभी इल्जाम के कारण युवा को सजाए मौत का हुक्म दे देती है। कानून तो युवा को मुजरिम मानता है, लेकिन युवा की गर्लफ्रेंड निशा, युवा की फैमिली और लोग अब भी युवा को बेकसूर ही मानते हैं। अब फिर से वैसे ही होने लग जाता है जैसे इतिहास में भगत सिंह के साथ हुआ था। जैसे अंग्रेजों ने लोगों के डर से भगत सिंह को बिना किसी को खबर दिए रातों रात फांसी दे दी थी, वैसे ही पुलिस भी लोगों के डर से जो लोग युवा को फांसी देने का विरोध कर रहे हैं से छुपकर युवा को निश्चित डेट से एक दिन पहले ही रातों रात फांसी दे देते हैं। अब पुलिस वालों और लोगों के लिए युवा मर चुका है, लेकिन युवा ने जेल में ही ज़्यादा देर तक सांस रोकने की प्रैक्टिस कर ली थी और उसने अपनी गर्लफ्रेंड निशा की मदद से एक बहुत पतली मैग्नेटिक लेयर को भी मंगवा लिया था। युवा ने फांसी के दौरान उस ट्रांसपेरेंट मैग्नेटिक चिप को अपने पैरों में लगा लिया था, जिसके कारण फांसी वाली जगह पर लगे आयरन पर उसके पैर को सपोर्ट मिल गई थी। युवा ने सिर्फ कुछ देर तड़पने का और मर जाने का नाटक किया। फिर जब पुलिस वाले उसकी बॉडी को ऐसे ही फांसी पर टंगी हुई छोड़कर चले गए, तब युवा ने किसी क्रिमिनल की बॉडी को, जिसको युवा ने जेल में ही मारकर छुपा दिया था, को अपनी जगह फांसी पर टांग कर जला दिया और खुद वहां से भाग गया। बाहर आकर युवा को पता चलता है कि उसको झूठे केस में फंसाने वाला और ब्रूसली को झूठ बुलवा कर मारने वाला कोई और नहीं, वही मिनिस्टर नूर अहमद है, जिसको कभी युवा ने इलेक्शन में जितवाया था। मिनिस्टर नूर अहमद को पता चल गया था कि युवा ने फेमस होने के लिए उसका इस्तेमाल किया था और नूर अहमद को डर था कि अगर युवा नेशनल हीरो बन गया, युवा इलेक्शन में उसके ही ऑपोजिट खड़ा होकर उसको हरा देगा। इसलिए मिनिस्टर नूर अहमद ने ब्रूसली को धमकी दी थी कि अगर उसने कोर्ट में झूठा बयान नहीं दिया तो वो युवा की माँ, बहन और युवा के भांजे को मार देगा और बाद में उसने ब्रूसली को भी मार दिया। नूर अहमद ने ही उस वीडियो के ऑडियो की एडिटिंग एक डबिंग आर्टिस्ट से करवा कर वीडियो के ऑडियो को बदल दिया था, जिसको नूर अहमद के ही वकील जयप्रकाश ने कोर्ट में दिखाया था। जब ये बातें युवा को पता चलती हैं तो युवा मिनिस्टर नूर अहमद के घर चला जाता है। नूर अहमद युवा को जिंदा देखकर हैरान हो जाता है। अब नूर अहमद के आदमियों और युवा के बीच में फाइट होती है और युवा सबको मार देता है और आखिर में नूर अहमद को भी मार देता है। फिर युवा अपनी माँ से कहता है कि मैं भगत सिंह की तरह फांसी पर नहीं चढ़ा, क्योंकि मुझे जिंदा रहकर ही अपने देश के दुश्मनों को मारकर अपने देश को उनसे बचाना है। फिर युवा अंडरग्राउंड होकर ही अपने देश की सेवा करने लग जाता है। तो दोस्तों, हमारी वीडियो पूरी देखने के लिए आपका thanks.